जय हिंद, मैं Amit Arya PCS maker YouTube channel में आप सभी का स्वागत करता हूं। तो आज लेकर आया हूं हिस्ट्री का एक टॉपिक है जो प्राचीन इतिहास से रिलेटेड है, जिसका नाम है पाषाण काल। इससे बाहर एक भी प्रश्न नहीं आएगा, हंड्रेड परसेंट गारंटी देता हूँ, ठीक है ना। अगर ये पाषाण काल आप पढ़ लिए ना तो कोई भी एग्जाम हो, या BPSC हो, या BIHAR SI हो, या UPSI हो, या BSSC हो, या सचिवालय, कोई भी एग्जाम आप दे रहे हैं ना तो पाषाण काल से एक भी क्वेश्चन आपका नहीं छूटेगा, ये बिलीव रखिए, ठीक है ना। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए पाषाण काल के बारे में जानते हैं। पाषाण काल को हम तीन खंड में बांटते हैं। पहला है पूरा पा, पूरा पाषाण काल, दूसरा है मध्य पाषाण काल और तीसरा है नव पाषाण काल, ठीक है। देखिए और 26 लाख से नौ नौ हजार ईस्वी पूर्व के बीच को हम पूरा पाषाण काल के नाम से जानते हैं, ठीक। उसके बाद मध्य पाषाण काल जो होता है 9000 से लेकर 4000 ईस्वी पूर्व के काल को पाषाण काल के नाम से जानते हैं। और 4000 से लेकर टोटली 2500 ईस्वी पूर्व तक आपको कौन सा काल देखने को मिलता है, वो आपको नव पाषाण काल मिलता है, ठीक है। ये तीन पार्ट पार्ट में बटा हुआ है, लेकिन देखिए पूरा पाषाण काल जो है ये भी जो है तीन पार्ट में बटा हुआ है, इस बात को भी आप ध्यान रखिएगा। देखिए ये भी है, एक ये पार्ट है, एक ये है और ये एक ये है, तो तीन पार्ट में बटा हुआ है। पहला है निम्न पूरा पाषाण काल, मध्य पूरा पाषाण काल और उच्च पूरा पाषाण काल। बात वही है, इसका कालक्रम पूछा नहीं जाता है, इसलिए वो इंपॉर्टेंट है नहीं। <clears throat> तो चलिए देखते हैं थोड़ा सा कि पाषाण युगीन अनुसंसद अनुसंधान आरंभ करने का श्रेय किसे दिया जाता है, तो रॉबर्ट ब्रूस फुट को दिया जाता है। इस बात को आप ध्यान रखिएगा। मानव इतिहास का प्रारंभिक काल जो है क्या कहलाता है, तो पूरा पाषाण काल के नाम से जाना जाता है। यानी कि मानव का जहाँ इतिहास प्रारंभ हुआ था उस काल को कौन सा काल में प्रारंभ हुआ था, तो पूरा पाषाण काल में प्रारंभ हुआ था। नेक्स्ट है कि प्राचीन भारत के औजार और अस्त्र शस्त्र बनाने के लिए निवासी जो है किस पदार्थ का प्रयोग करते थे, स्टोन का प्रयोग करते थे, आई I mean mean, पत्थर का प्रयोग करते थे, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा कि प्राचीन भारतीय भौगोलिक मान्यता के अनुसार भारतवर्ष किस द्वीप का खंड था, तो ये जम्मू जम्बू द्वीप का एक खंड रहा। उसके बाद सर्वप्रथम मानव सदृश प्राणी जो होमोसेपियंस के नाम से जाना जाता है, वो होमोसेपियंस जो है प्रजाति के रूप में भिन्न था, उसे सामान्यतः किस रूप से जाना जाता है, तो पिथो देखिएगा पि, पिथेकैंथ्रोपस पिथेकैंथ्रोपस के रूप में जाना जाता है। इस चीज को आप ध्यान रखिएगा, ये एग्जाम में पूछा जाता है, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है कि भारत में मानव के सर्वप्रथम साक्ष्य कहाँ मिले हैं, तो हथनोड़ा एक जगह है नर्मदा नदी के तट पर, ठीक है ना, हथनोड़ा। तो वहाँ भारत में जो है मानव का जो है ना वो सर्वप्रथम साक्ष्य प्राप्त हुए हैं, ठीक है ना। नेक्स्ट है, पाषाण संस्कृति से लेकर हड़प्पा सभ्यता तक के संस्कृति अवशेष किस पुरास्थल से प्राप्त हुआ है? तो मेहरगढ़। समझिएगा ध्यान से, हड़प्पा सभ्यता तक, पाषाण संस्कृति से लेकर हड़प्पा सभ्यता तक वो सांस्कृतिक अवशेष जो है, वो पुरास्थल जो प्राप्त हुए हैं वो कहाँ से मिले हैं? मेहर मेहरगढ़ से मिले हैं, राजस्थान। जोते हुए खेत का साक्ष्य कहाँ मिला है? तो ये क्वेश्चन याद रखिएगा, कालीबंगा से मिला है। कालीबंगा का अर्थ होता है काला चूड़ी, ठीक है ना। आगे देखते हैं, बृहद पाषाण स्मारकों की पहचान किस रूप में की गई थी? तो मतलब बृहद पाषाण स्मारकों की पहचान किस रूप में की गई थी? तो मृतकों को दफनाने के स्थान के रूप में इसका स्मारक की पहचान करने में पता चला। जैसे आगे देखते हैं, प्राचीनतम अस्थायी जीवन के प्रमाण कहाँ से प्राप्त हुए? तब मेहरगढ़ से प्राप्त हुए। यानी कि प्राचीनतम अस्थायी जीवन का प्रमाण, यानी कि अस्थायी जीवन जो है आदिवासी, आदि मानव सब या मनुष्य सब अस्थायी जीवन या मतलब यापन करने का जो साक्ष्य प्राप्त हुआ है वो मेहरगढ़ से। क्यों? क्योंकि वहीं से कृषि का, खेती का उपयोग होना स्टार्ट हो गया ना, तो अस्थायी रहने लगे, तो इसीलिए मेहरगढ़ से ये देखने को मिलता है। मनुष्य ने सर्वप्रथम किस धातु का प्रयोग किया? तो वो धातु का नाम है तांबा। ठीक, देखिए प्रशस्त्र युग, स्टोन एज जिसे बोलते हैं, कि लोगों के पास प्रथम घरेलू पशु कौन था? तो कुत्ता था, और कुत्ता वफादार भी था, हर चीज में मदद भी करता था। उत्खनित प्रमाणों के अनुसार पशुपालन का प्रारंभ किस काल में माना जाता है? तो मध्यपाषाण काल। देखिए मतलब उत्खनन प्रमाणों के अनुसार पशुपालन का प्रारंभ जो है ना वो मध्यपाषाण काल से ही माना जाता है। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मध्य पाषाण काल में पशुओं के प्राचीनतम साक्ष्य कहाँ से मिले? तो आदमगढ़ से मिले हैं, इस चीज को ध्यान रखिएगा। यानी कि पशुओं के प्राचीनतम साक्ष्य कहाँ से मिले हैं? तो आदमगढ़ से मिले हैं, यानी कि मध्य पाषाण काल में, ध्यान रखिएगा। मानव द्वारा खदानों की कृषि सर्वप्रथम किस काल में प्रारंभ हुई? नवपाषाण काल में। इंपॉर्टेंट है, जो मैं इंपॉर्टेंट बता रहा हूँ ना उसको याद रखिएगा, ठीक है ना। क्योंकि देखिए मानव द्वारा खदानों की कृषि जो है ना सर्वप्रथम किस काल में प्रारंभ हुआ था? नवपाषाण काल, ठीक है। मानव द्वारा प्रयोग में लाए जाने वाला प्रथम अनाज कौन सा था? तो जौ। चाकोलिथिक युग, चाकोलिथिक युग को किस अन्य नाम से जाना जाता है? तो ताम्रपाषाण के नाम से जाना जाता है, याद रखिएगा ताम्रपाषाण, चाकोलिथिक युग, ठीक है।
समझिएगा ये क्वेश्चन थोड़ा, ये पॉइंट है। ताम्रपाषाण कालीन जो है एक तरफ स्थल है, उसके राज्य है और प्राप्त हुए साक्ष्य जो है वो इनाम गांव महाराष्ट्र में है, ठीक है ना, दायमाबाद महाराष्ट्र में है, नवदा टोली महाराष्ट्र में है, नेवासा महाराष्ट्र में है, एक ताम-, ताम्रवती जो है वो राजस्थान में। तो ध्यान रखिएगा सभी महा-, महाराष्ट्र में है, ठीक। तो क्या है इसमें थोड़ा देखते हैं कि इनाम गांव में कच्ची मिट्टियों के मकान एवं गोलाकार गड्ढे वाले मकान का साक्ष्य मिला है। दायमाबाद में कलश सावधान तथा कलश को घड़े मतलब घड़ों के फर्श के नीचे रखे रखने का प्रमाण। सबसे बड़ा ताम्र पाषाणिक स्थल जो है वो दायमाबाद से ही मिला है महाराष्ट्र में। फिर नवदा टोली में देखते हैं तो इसका उत्खनन जो है एच डी साल शांकलिया द्वारा चित्रित काले मृदभांड का प्रमाण मिला है। तो ये क्वेश्चन पूछा जाता है, चित्रित काले मृदभांड का प्रमाण कहाँ से मिला है? तो महाराष्ट्र से, मतलब नवदा टोली से। नेवासा से देखिए पटसन का प्रथम साक्ष्य, पटसन समझते हैं ना, पटुआ, हाँ, या लाल तल पर काली डिजाइन, यानी कि लाल तल पर काली डिजाइन वाले चाक निर्मित बर्तनों का प्रमाण भी नेवासा से मिला है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये अंदर तक बात बता रहा हूँ, डीपली बात है ये। उसके बाद ताम्रवती में जो है यहाँ से प्राप्त काले मृदभांड जो है सफेद रैखिक चित्रों के सजे होते थे। ये सब क्वेश्चन ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, फिर भी है, ठीक है ना। नवपाषाण जो काल है शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग 1865 में सर जॉन लुबाबक, लुबबाक, ठीक ना, ने किया था। इस बात को ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पुरातात्विक सर्वेक्षण, भारतीय पुरातात्विक सर्वेक्षण आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया के प्रथम महानिदेशक कौन थे? तो जॉन मार्शल थे। इस बात को ध्यान रखिएगा। भारतीय पुरातत्व का जनक जो है किसे कहा जाता है? तो अलेक्जेंडर कनिंघम को कहा जाता है। ध्यान से समझिएगा, क्वेश्चन कितना बार पूछ चुका है। भारतीय पुरातत्व का जनक जो है, फादर ऑफ इंडियन आर्कियोलॉजी, वो किसे कहा जाता है? अलेक्जेंडर कनिंघम को कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में, भारत के किस आरंभिक पाषाण युग के शिलाश्रय से सर्वाधिक चित्र प्राप्त हुए हैं? तो भीमबेटका, ठीक है, मध्य प्रदेश में स्थित है भीमबेटका, इस बात को ध्यान रखिएगा। कुंभकारी यानी कि मिट्टी के बर्तन के बनाने, बनने वाला, बनने की कला जो है वो सर्वप्रथम प्रमाण किस युग में मिला था? वो नवपाषाण काल में, ठीक है, ये बात भी ध्यान रखिएगा। पेबल उपकरण संबंधित है निम्न पूरा पाषाण काल से।
तामवती के नाम से कौन सा संस्कृति प्रसिद्ध है? तो आहार संस्कृति जो है तामवती के नाम से प्रसिद्ध है। माइक्रोलिथिक औजार संबंधित है मध्य पाषाण काल से। माइक्रोलिथिक ध्यान रखिएगा, छोटे छोटे पत्थरों का औजार। बेलन घाटी से प्राप्त औजार किस काल से संबंधित है? तो ये है निम्न पूरा पाषाण काल। ये सब आपको कहीं नहीं मिलेगा, ठीक है ना, इसलिए याद कर लीजिए दो तीन बार देख देख कर, चाहे नोट करके, ठीक है। मानव को की आखेटक यानी कि हंटर, आखेटक मतलब शिकारी, शिकारी और खाद्य संग्राहक, ठीक है ना, की अवस्था किस काल से जुड़ी है? तो पूरा पाषाण काल से जुड़ी है, ठीक। एक एक डब्बा में है, यानी कि एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि ताम्र पाषाण कालीन संस्कृति में महाराष्ट्र के लोग मृतकों को घर के फर्श के नीचे उत्तर दक्षिण की दिशा में दफनाते थे। ताम्र पाषाण कालीन संस्कृति में महाराष्ट्र के लोग, ध्यान रखिएगा, यानी घर के जिस बिछावन पे है ना, बिछावन के नीचे ही। अब क्यों, इसका कारण तो नहीं पता चला। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत में दो सर्वाधिक प्राचीन ज्ञात जैसे मध्य पाषाण कालीन स्थल कौन से हैं? तो एक महदहा है और एक सराय नहर राय है, इस बात को भी ध्यान रखिएगा। आधुनिक मानव होमोसेपियंस का प्रादुर्भाव कब हुआ? तो उच्च पूरा पाषाण काल में इसका प्रादुर्भाव देखने को मिला। क्वार्ट्जाइट पत्थर के स्थान पर जैस्पर, चटर आदि का प्रयोग या पत्थर सर्वप्रथम कब प्रयुक्त किया गया? तो मध्य पाषाण काल में, मतलब मध्य पूरा पाषाण काल में। अग्नि का उपयोग नव पाषाण काल में, याद रखिएगा। भारत में जीवाश्म का एकमात्र प्रमाण जो है शिवालिक पहाड़ से मिली है, इस क्वेश्चन को भी याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है कि भारतीय उपमहाद्वीप में कृषि के प्राचीनतम साक्ष्य किस स्थान से प्राप्त हुए? मेहरगढ़ से। कपास के प्राचीनतम साक्ष्य के प्राप्त हुआ है मेहरगढ़ से कपास, ये क्वेश्चन भी आता है एग्जाम, ठीक है। अब थोड़ा कुछ चार्ट के माध्यम से समझते हैं, उससे पहले थोड़ा एक दो लाइन और देख लेते हैं। हड्डी निर्मित उपकरण जो है किस भारतीय पुरातात्विक स्थल से प्राप्त हुए? सराय नहर राय से प्राप्त हुए हड्डी के निर्मित उपकरण, आभूषण, हाँ वो भी आभूषण नहीं, हड्डी के निर्मित उपकरण देखने को मिला, जैसे भाला उला हो गया वो सब। गौरी के मृद्भांड पात्र जो है नामकरण कहाँ से हुआ? हस्तिनापुर से हुआ है, इस बात को ध्यान रखिएगा। सिंधु घाटी सभ्यता के मुख्य स्थल जैसे मोहनजोदड़ो, चुनहुदड़ो, सुतकांगेडोर, हड़प्पा, कोट दीजी, वर्तमान में ये पाकिस्तान में है, ठीक है ना, ये स्थित है, इस बात को ध्यान रखिएगा।
नव पाषाणकालीन एक स्थल है, बहुत सारे देखते हैं, एक स्थल है एक राज्य। तो बुर्जहोम जो है कब्रों में, बुर्जहोम जो है कश्मीर में है, ठीक है। इसका, इसमें क्या था कि कब्रों में मालिक के साथ कुत्तों को दफनाने का साक्ष्य प्राप्त हुआ है। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ठीक। उसके बाद आगे देखते हैं, गुप फकराल जो कश्मीर में है, कृषि और पशुपालन के साक्ष्य, हड्डी निर्मित औजार, धूसर मृदभांड का प्रमाण, ये आपको यहीं से देखने को मिलेगा, ठीक। मेहरगढ़ यानी कि पाकिस्तान में गेहूं की तीन एवं जौ को, जौ की दो किस्मों की खेती का प्रमाण मिला है। कच्चे ईंटों का आयताकार मकान और प्राचीनतम अस्थायी जीवन का भी साक्ष्य मिला है। महदहा उत्तर प्रदेश में गोलाकार झोपड़ी के प्रमाण मिले हैं। धान के अलावा जौ की खेती एवं पशुवाड़ा के भी साक्ष्य मिले हैं। कोल्डीवा इंपॉर्टेंट है, धान की खेती का प्रमाण प्राप्त हुआ है, जो धान की खेती का भारत में ही नहीं बल्कि विश्व का सबसे प्राचीनतम साक्ष्य माना जाता है, कोल्डीवा उत्तर प्रदेश में। ये इंपॉर्टेंट नहीं है। संगन कल्लू जो है कर्नाटक में है। राख का टीला प्राप्त हुए हैं, राख का टीला कर्नाटक में प्राप्त हुए हैं, बेलालीरी जिले में अवस्थित है। पिकलीहर कर्नाटक में है, राख के ढेर या निवास स्थल के साक्ष्य भी प्राप्त हुए हैं। ये क्वेश्चन पूछा था। चौपानी मांडो उत्तर प्रदेश में है। मधुमक्खी के छत्ते जैसी झोपड़ी, ज्यामितीय आकार के सूक्ष्म पाषाण एवं हस्त निर्माण मृदभांड के साक्ष्य मिले हैं। सारुतारू असम में है, गुवाहाटी के समीप उत्खनन के आदिम कुल्हाड़ी कुल्हाड़िया चित्रित मृदभांड प्राप्त हुए हैं। चिरांद बहुत इंपॉर्टेंट बिहार में है। हड्डी के उपकरण प्राप्त हुए, प्रातः हिरणों के सींगों से निर्मित होते थे। दाऊजली जो असम में कृषि और पशुपालन के साक्ष्य दाऊजली में प्राप्त हुए हैं, ठीक है। और आज का लास्ट थोड़ा बात क्या है कि नवदा टोली नामक ताम्रपाषाणी पाषाणिक स्थल का उत्खनन एच डी सांकलिया ने किया था, ठीक है ना। और यह जो वर्तमान में मध्य प्रदेश में स्थित है। यदि चैन यदि आपको वीडियो अच्छा लगा, रिवीजन है तो कीजिए, अगर अच्छा लगा तो pcsmaker यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, ठीक है ना। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।